हाँ जी स्टूडेंट, करते हैं स्टार्ट हम। आज एक रेशो का सेकंड फेज, फर्स्ट था हमारा लिक्विडिटी रेशो और उसको ना हम शॉर्ट टर्म solvency ratio या एक और रेशो बोलते थे, कौन सा रेशो कहते थे हम? वर्किंग कैपिटल रेशो भी कहा करते थे। वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। उसके अंदर हमने रीजन बेस भी कंप्लीट किया। अब सेकंड है सॉल्वेंसी रेशो। तो बट ऑब्वियस है ये वाला जो सॉल्वेंसी रेशो है ना, ये long term solvency ratio होगा, ठीक है ना। सॉल्वेंसी रेशो में हम चार तरीके के रेशो को डिस्कशन करेंगे और वो रेशो होगा हमारा debt equity ratio, proprietary ratio, asset to debt ratio और एक है हमारा इंटरेस्ट कवरेज ratio, I C R जिसे बोलेंगे। तो सिंपली पहले एक बार हम रेशो समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बेसिस पे क्वेश्चन करना स्टार्ट करेंगे। पहले हम समझ लेते हैं रेशो है क्या और इसमें क्या क्या हेल्प मिलेगी। इस रेशो का नाम याद करना बड़ा ही आसान है, मतलब कि जैसा नाम है ना उसी से रेशो भी बन जाएगा। पहले दो रेशो किए वो तो आपको याद ही हो गया, करंट रेशो और क्विक रेशो का फॉर्मूला, और इसका नाम आपको याद नहीं करना। जैसे नाम यानी फॉर्मूला। सॉल्वेंसी रेशो के अंदर देखिए फर्स्ट रेशो जो हमने देखा है उसका नाम है debt equity ratio, ठीक है ना, debt equity ratio. तो डेट इक्विटी का मतलब है, फॉर्मूला देखो कैसे बना दिया मैंने, डेट अपॉन में इक्विटी। यहां डेप्ट से मतलब है सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म डेप्ट। ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार स्टूडेंट को कंफ्यूज करने के लिए कि टोटल debt equity ratio बताओ। तो यहां पे ना टोटल डेट की जगह पे हम डेट की जगह पे क्या लिख देंगे, टोटल डेप्ट। अब सबसे पहले डेप्ट का मतलब क्या होता है, डेप्ट का मतलब होता है कर्जा, और इक्विटी कह लो या शेयर होल्डर फंड कह लो, डिवाइड करेंगे और आंसर जो आएगा ना हमेशा हमेशा इस टू में आंसर आएगा हमारा, यानी अनुपात में आंसर इसका आएगा, सिंपल फॉर्म बोलूं तो। अब इसके अंदर देखा जाए कि सर हमें इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए कि डेट मतलब क्या क्या हो सकता है। तो डेट का मतलब या लॉन्ग टर्म डेट का मतलब हो सकता है डिबेंचर, हो सकता है बॉन्ड, हो सकता है बैंक से लिया गया लोन, और हो सकता है पब्लिक डिपॉजिट। क्वेश्चन रेज होता है सर पब्लिक डिपॉजिट क्या है? वो डिपॉजिट जो पब्लिक ने मेरे पास एज एन सिक्योरिटी किया है पांच साल के लिए। सपोज करो कि मुझे अपना एक प्रॉपर्टी है और मुझे रेंट पे देना है, तो वो लीज पे दिया। लीज पे देने से पहले ना हम क्या करते हैं, उससे बोलते हैं कि आपको सिक्योरिटी देना पड़ेगा दस साल के लिए।
तो दस साल के लिए उन्होंने पांच लाख रुपए मेरे पास जमा कर दिया, तो that is a liability और लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, पब्लिक डिपॉजिट। इसके बाद any kind of long term provision, आपका प्रोविजन फॉर टैक्स भी होता है, हो सकता है, और आपका प्रोविजन फॉर प्रोविडेंट फंड भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ये किसको एक्सप्लेनेशन किया हमने, लॉन्ग टर्म डेप्ट को। रेशियो कौन सा है, डेप्ट इक्विटी। डेप्ट इक्विटी का मतलब long term debt divided by equity. अब इक्विटी को एक्सप्लेन करते हैं तो इक्विटी का मतलब शेयर होल्डर फंड ही होता है। अब सर इक्विटी या शेयर होल्डर फंड किसे कहेंगे? इक्विटी शेयर कैपिटल प्लस में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल प्लस में रिजर्व। अब रिजर्व बड़ा ही डिटेल वर्ड है एक। रिजर्व का मतलब क्या क्या हो सकता है? जो रिजर्व आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट शेड्यूल थ्री में पढ़ा था रिजर्व एंड सरप्लस, वो सारा है। वहां क्या क्या पढ़ा था एक बार मैं बता देता हूं आपको। वहां पढ़ा था हमने जनरल रिजर्व, वहां पढ़ा था हमने सिक्योरिटी प्रीमियम, वहां पढ़ा था हमने कैपिटल रिजर्व, वहां पढ़ा था हमने डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व, वहां पढ़ा था हमने कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, और प्रॉफिट प्लस हो जाता था यानी सरप्लस, और लॉस क्या हो जाता था हमारा, माइनस हो जाता था। तो जिन्होंने नहीं पढ़ रखा शेड्यूल वन, तो जो मैंने बोला है वो लिख सकते हैं, वो सारी चीजें रिजर्व, बाकी मैं लिख भी दूंगा। मैंने यहां ऑल्दो लिखा है इक्विटी, ई एस सी का मतलब equity share capital plus preference share capital reserve. Reserve के अंदर देखो मैंने कितने सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन कर दिया, प्रॉफिट सरप्लस माइनस में लॉसेस, ठीक है, एनी काइंड ऑफ लॉस यहां पे ले सकते हो। तो हमें डेप्ट फॉर्मूला याद नहीं करना, हमें फॉर्मूला क्या था, डेप्ट अपॉन में इक्विटी, वो तो मैंने लॉन्ग टर्म लिखा है अपनी तरफ से लगा के ताकि आपको पता रहे कि क्या है। वैसे तो डेप्ट अपॉन में इक्विटी होता है। डेप्ट में क्या क्या आएगा हमें क्लियर है, इक्विटी में क्या क्या आएगा क्लियर है। क्वेश्चन में हमें मिक्स करके ना इनके फॉर्मेट गिवन होंगे तो हम उसमें से क्या करेंगे, ढूंढ ढूंढ के निकाल लेंगे, मतलब कि एक तरीके से, और उसके बाद हम क्या करेंगे, डिवाइड करके आंसर इजीली निकाला जा सकता है। यहां तक कोई डाउट? लेकिन कई बार क्वेश्चन आपको डेप्ट और इक्विटी की जानकारी ना देके अदर की जानकारी देता है, जैसे कि एसेट्स की जानकारी दे देना, जैसे कि करंट लाइबिलिटी की जानकारी दे देना, तो आपको इस सिचुएशन में निकालना पड़ेगा। इसके लिए एक सिंपल सा हमें बैलेंस शीट पता होना चाहिए। ऑल्दो हमने जिन बच्चों ने पहले रेशो किया हुआ है उनको पता है कि ये बैलेंस शीट कौन सा बनाने वाला हूं मैं। बैलेंस शीट का मतलब आपको फॉर्मूला लर्न नहीं करना पड़ेगा। ये लाइबिलिटी साइड होता है नॉर्मली। नॉर्मली लाइबिलिटी साइड में क्या क्या होता है, एक होता है हमारा शेयर होल्डर फंड, Share holder fund. एक होता है हमारा यहां पे नॉन करंट लाइबिलिटी और एक अनदर लास्ट वन होता है हमारा यहां पे करंट लाइबिलिटी। मैंने थोड़ा एब्रिविएशन लिखा है लेकिन क्लियर समझ में आएगा आपको, share holder fund, non current liability या फिर करंट लाइबिलिटी। दूसरे साइड बात करें तो होता है हमारा फिक्स एसेट्स, और फिक्स एसेट्स को हम दूसरे टर्म्स में नॉन करंट एसेट्स भी बोल देते हैं। और क्या हो सकता है, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट। और क्या हो सकता है, करंट एसेट। और आपको पता होना चाहिए, और इनफैक्ट पता है आपको कि हमारा इन दोनों का ऑलवेज टोटल इक्वल होता है। जो टोटल लाइबिलिटी का होगा वही टोटल एसेट्स का होगा, और जो टोटल एसेट्स का होता है वही टोटल टोटल लाइबिलिटी का होता है। मैंने कहा कि कई बार आपको डेट और इक्विटी ना दे, ऐसा हो सकता है ना, तो डेट इक्विटी नहीं देगा तो अगर ये जानकारी दे दे आपको, ये सारा इंफॉर्मेशन दे दे, तो आप इजीली माइनस प्लस करके निकाल सकते हो। छोटी सी बात है, आपको ये भी ध्यान रखना है। तो इन दोनों को अगर जोड़ दिया जाए ना, किस किस को जोड़ा जाए, एक तो हमारा शेयर होल्डर फंड को और नॉन करंट लाइबिलिटी को तो कैपिटल एम्प्लॉयड कहेंगे, और अगर नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी को जोड़ दिया जाए तो क्या होगा, टोटल डेप्ट। डेप्ट का मतलब टोटल कर्जा, ठीक है ना। तो इस हेल्प से हम कैसे निकाल सकते हैं, सपोज करो मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको, हो सकता है मे बी आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे क्वेश्चन ने बोला कि टोटल एसेट टोटल एसेट्स है मान लेते हैं दस लाख रुपए, और क्वेश्चन ने बोला करंट लाइबिलिटी है दो लाख रुपए, और क्वेश्चन ने क्या कहा, करंट लाइबिलिटी के साथ साथ नॉन करंट लाइबिलिटी यानी डेप्ट, नॉन करंट लाइबिलिटी का मतलब डेप्ट है, वो है हमारा पांच लाख रुपए। तो यहां पे हमें अगर debt equity ratio निकालना है तो हमें डेप्ट चाहिए जो ऑलरेडी क्वेश्चन में मेंशन है, और हमें इक्विटी चाहिए जो नहीं पता, तो हम इजीली इस बैलेंस शीट के अंदर प्लॉट करके कर सकते हैं। कैसे, टोटल एसेट्स पता है, ये आ जाएगा दस लाख है ना, और ये भी आ गया दस लाख, और दो लाख रुपए यहां पुट कर देंगे और पांच लाख रुपए यहां पुट कर देंगे। You know very well कि भाई जो बचा हुआ होगा बैलेंसिंग फिगर ये आएगा, जो कि आएगा तीन लाख। तो आपके सामने रिजल्ट आ गया तीन लाख रुपए आपका इक्विटी है और पांच लाख डेप्ट है, तो रिजल्ट आएगा three divided by फाइव लाख। और आंसर निकालोगे तो थ्री is to five आ जाएगा। debt equity ratio business में two is to one better माना जाता है। अगर टू is to one का रेशो है ना तो हम बोलेंगे हमारा बेस्ट है debt equity ratio. और इवन दो कई कंपनी तो लोन देने के लिए बोलती है अगर आपका debt equity ratio अगर टू is to one है तभी हम आपको लोन भी प्रोवाइड करेंगे, बैंक वगैरह। तो पहला था हमारा debt equity ratio, फॉर्मूला भी लर्न हो गया, इसके अंदर के कंपोनेंट्स भी पता चल गया। अगला रेशो हमारा जो आता है कहता है total asset to debt ratio. अब नाम देखो, सबसे पहले क्या है टोटल एसेट्स, उसके बाद क्या है डेप्ट। तो ये फॉर्मूला बन गया total assets divided by debt. अब टोटल एसेट्स क्या होता है? टोटल एसेट्स होता है फिक्स एसेट्स, इन्वेस्टमेंट प्लस में करंट एसेट्स। क्लियर है ये? और डेप्ट क्या होता है एज अ सेम, जो कि हमने पहले डिस्कस किया है। तो इस फॉर्मूले में मेरे हिसाब से कुछ ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। अब लास्ट है proprietary ratio. प्रोप्राइटर का मतलब होता है ऑनर, और ऑनर का बिजनेस में देखा जाए ना तो ये कैपिटल होता है और एक एसेट्स होता है। सिर्फ मालिक का बिजनेस में क्या देखा जाता है, उसका एक कैपिटल है जो उसने पूंजी लगाया है, और एक उसका एसेट्स है। लाइबिलिटी तो बाहर वालों का होता है। तो प्रोप्राइटरी से, प्रोप्राइटर से ही बना है proprietary ratio. Proprietary ratio का फॉर्मूला क्या होगा, मालिक का इक्विटी और डिवाइडेड बाय टोटल एसेट्स। अब इक्विटी क्या होता है, एज ए अर्लियर हमने डिस्कशन कर लिया है शेयर होल्डर फंड, और एसेट्स क्या है, टोटल एसेट्स, वो भी हमने डिस्कस कर लिया है। ये तो हो गया फॉर्मूला याद करने का तरीका। प्रोप्राइटर का मतलब मालिक का क्या होगा, सबसे पहले बिजनेस स्टार्ट होता है capital, capital divided by assets, total assets. इसका आंसर कई बार एग्जामिनर परसेंटेज में भी दे सकता है और इस टू में भी दे सकता है। अगर परसेंटेज में आंसर होगा ना तो मल्टीप्लाई हंड्रेड करना पड़ेगा, समझे। लास्ट वन है interest coverage ratio. Interest coverage ratio का फॉर्मूला होता है profit before interest and tax divided by total interest on long term borrowing. इस वाले को मैं डिस्कस करूंगा अभी नहीं, इसको हम डिस्कस करेंगे प्रॉफिटेबिलिटी रेशो में। जब हम करेंगे प्रॉफिटेबिलिटी रेशो तब हम इसको डिस्कस करेंगे सबसे लास्ट में। अभी मैं इसको डिस्कस नहीं करना चाहता क्योंकि इसके फॉर्मूले में आ गया profit before interest and tax, तो वो प्रॉफिटेबिलिटी रेशो में बार बार सिखाना है, मैं वहां पे एक बार डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। अब हम पर्पस समझते हैं कि सर इस रेशो का सीखने का पर्पस क्या है, यह भी जानना जरूरी है। डेट इक्विटी एक रिलेशन बताता है कर्जा और इक्विटी, मतलब कि कितना कर्जा है और कितना मालिक का कैपिटल है।
अगर मान लो मैं बोलता हूं कि मालिक ने लगाए सौ रुपए, या मैं बोलता हूं कर्जा सौ रुपए है और मालिक ने लगाया पचास, रेशो आ गया टू is to one. तो इससे यह पता चलता है कि जितना पैसा मालिक ने लगाया है उसका दुगना कर्जा ले रखा है, यही तो पता चल रहा है हमें। तो यानी लाइबिलिटी, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी और इक्विटी शेयर का रिलेशन बताता है। सेम ये किसका रिलेशन बता रहा है? एसेट्स और डेप्ट का। तो ऑलवेज देखना ये एसेट्स ज्यादा होगा डेप्ट कम होगा। जिस दिन डेप्ट ज्यादा हो गया और एसेट्स कम हो गया, कंपनी की कंडीशन बहुत बेकार हो जाएगी उस टाइम पे, ठीक है ना। और ये बताता है एसेट्स और इक्विटी के बीच में रिलेशन, ठीक है ना। तो ये था हमारा रेशो जो कि आपने नोट करा है, नोट कर सकते हैं एक बार ये रेशो। इसके बाद इससे रिलेटेड कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं वो करेंगे, और रीजन बेस वाले क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं करंट रेशो में, सेम वैसे ही होंगे रीजन बेस्ड वाले क्वेश्चन जैसे कि पहले सोचा था। क्लियर है आपको? तो फटाफट से एक बार जो पार्ट्स आपका रहता हो, डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।